तो दोस्तों, जैसा कि हम देख पा रहे हैं कि आज भारत कितनी तेज़ी से ग्रो कर रहा है और भारत में कितने सारे नए एक्सप्रेसवे और highways बन रहे हैं, लेकिन वही दूसरी तरफ हमारी जो पुरानी सड़कें उनके काफ़ी बुरे हाल है। दरअसल हमें काफ़ी सारे पॉट होल्स और गड्ढे देखने मिलते हैं हमारी सड़कों पर, और बारिश के टाइम पे तो इसकी हालत और ज़्यादा ख़राब हो जाती है। और अगर हम बात करें इन गड्ढों की रिपेयरिंग के बारे में, तो उसे रिपेयर करने के बाद वहाँ पर फिर गड्ढा हो जाता है, यानी ढंग से रिपेयरिंग भी नहीं हो पाती है इन गड्ढों की, और इसके कारण हर साल काफी सारे एक्सीडेंट्स हो जाते हैं पूरे भारत में। लेकिन दोस्तों, ये बात सुनकर आपको बेहद ही ज्यादा खुशी महसूस होगी कि अब एक अमेरिकन कंपनी ने बहुत ही ज्यादा इनोवेटिव technology को बनाकर तैयार कर ली है। तो दोस्तों, ये जो technology है बेहद ही ज्यादा फ्यूचरिस्टिक है, क्योंकि फ्यूचर में इसी technology का इस्तेमाल करके गड्ढे और पॉटहोल्स की रिपेयर एंड मेंटेनेंस की जाएगी। तो चलिए अब बात करते हैं इस technology के बारे में थोड़ी डिटेल में। दरअसल इस technology में एक पैच होता है, ये पैच बनाया जाता है एस्फाल्ट पॉलीमर और फाइबर ग्लास की मदद से। हम इस पैच को गड्ढे और पॉटहोल्स के ऊपर चिपका सकते हैं काफी आसानी से, और ये काम करने में सिर्फ पाँच से दस मिनट का ही टाइम लगता है। साथ ही साथ ये जो पैच होता है ये पूरी तरीके से वाटर टाइट और वाटर प्रूफ होता है। और जो सबसे खास बात है इस पैच के बारे में वो ये है कि ये बेहद ही ज़्यादा चीप है। दरअसल हमारे जो ओल्ड ट्रेडिशनल मेथड है रिपेयर एंड मेंटेनेंस का, वहाँ पर हमारा काफ़ी ज़्यादा खर्चा हो जाता है, यानी कि ह्यूज अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट लगती है। फिर भी रोड पर जो गड्ढे होते हैं वो भर नहीं पाते और कुछ समय बाद वो और ज़्यादा बेकार हो जाते। लेकिन ये जो अमेरिकन technology है ये एक बेस्ट अल्टरनेटिव है रिपेयर एंड मेंटेनेंस का। वैसे तो road and transport minister Nitin Gadkari ji Bharat में ट्रांसपोर्टेशन को बेहतर बनाने के लिए काफी सारे प्रयास करे और हाल ही में भारत ने दुनिया की पहली स्टील से बनी हुई रोड को बनाकर तैयार कर लिया है। अगर आपको नहीं पता है कि ये क्या है तो मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि यहाँ पर स्टील स्लैग मटेरियल का इस्तेमाल करके इस रोड को बनाया गया है और फ्यूचर में इसी मटेरियल का इस्तेमाल करके भारत में जितने भी सड़कें उन्हें बनाया जाएगा। दरअसल ये जो स्टील स्लैग मटेरियल होता है ये बेहद ही ज़्यादा चीप होता है और साथ ही साथ ये एक इको फ्रेंडली मटेरियल भी होता है और इसकी जो क्वालिटी होती है वो अभी के हमारे जो रोड है उनसे काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है, ये काफ़ी ज़्यादा थिक होता है। वहीं दूसरी तरफ अब तो हम इस अमेरिकन technology का इस्तेमाल करके हमारे रोड को रिपेयर भी कर पाएंगे। अभी फिलहाल हम जिस तरीके से रोड को रिपेयर करते हैं उसमें हमें रोलर्स की ज़रूरत पड़ती है और इससे जो इसका रिपेयर का कॉस्ट होता है वो बेहद ही ज़्यादा बढ़ जाता है। लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस अमेरिकन technology में जो पैच होता है उसे सिर्फ हमें जहाँ पर गड्ढा होता है वहाँ पर रखना होता है और रोड सरफेस के साथ मैच करना पड़ता है और ये काम करने के लिए मुश्किल से एक आदमी की ज़रूरत लगती है और सिर्फ ये काम हम 10 मिनट में ही कर सकते हैं। ये टेक्निक का इस्तेमाल करके हम ना सिर्फ पैसे बल्कि काफ़ी ज़्यादा टाइम भी बचाएंगे। अभी फिलहाल इस technology का इस्तेमाल पूरे अमेरिका में किया जा रहा है और ये वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल technology रही है। तो दोस्तों, अगर ये technology भारत में आती है तो इसका इस्तेमाल हम एक्सप्रेसवे और highways के साथ साथ सिटीज़ और विलेज के अंदर जो सड़कें होती है वहाँ पर करेंगे। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इस technology को भारत में आना चाहिए कि नहीं, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो मैं इस चैनल पर भारत की ऐसी अपडेट लाते रहता हूँ। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो चैनल को लाइक कर दीजिए। जय हिंद।